दोस्तों किसी के मन की बातें पढ़ने के लिए आपको तीन तरीके पता होने चाहिए यह तरीके सीखना बहुत महत्तुपूर्ण है इन तरीकों को सीख कर आप आसानी से समझ सकते हैं कि कोई कैसा सोच रहा है तो आईए मैं आपको गौतम बुध की एक छोटी सी कहानी के माध्यम से बताता हूँ जिससे कि आप भी किसी भी व्यक्ति के मान को पढ़ने का तरीका सीख जाए तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप कमेंट बॉक्स में नमो बुधाय जरूर लिख दे और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल नर्वाल मोटिवेशनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल पाए तो चलिए बुध कहानी को शुरू करते हैं बहुत समय पहले की बात है एक छोटे से गाव में दो भाई थे बड़े भाई को अंधा था इसलिए वह हमेशा घर पर ही रहता था और चोटे भाई खेती कर था हालांकि खेतों में बहुत सारे जानवर थे और उनके कारण पूरी क्रिशे बरबाद हो रही थी इससे चोटे भाई को बहुत परिशानी हो रही थी फिर एक दिन उसे ख्याल आया कि वह अपने अंधे बड़े भाई की मदद क्यों नहीं लेता ताकि वह खेतों से जानवरों को भगा सके क्योंकि उसका बड़ा भाई अंधा था वह खेत में बैटकर जानवरों की आवाज सुनते ही उन्हें डरा सकता था इस तरीके से हमारी क्रिशिब बच सकती थी इस सब कुछ सोचने के बाद उसने अपने खेत में एक छोटा सा जोपड़ा बनाया और अपने अंधे भाई को उसमें रखा उसने उससे कहा भाई अगर तुम किसी जानवर की आवाज सुनो तो जोड से चिलाओ और जानवर यहां से भाग जाएंगे इससे हमारी फसलें बच जाएंगी बड़ा भाई अपने छोटे भाई के विचार से सहमत हो गया और खेत में बैठने लगा जब कभी उसे किसी जानवर की आवाज सुनाई पड़ती वह तुरंत जोर से चिलाने लगता और जानवरों को डरा कर भगा देता वे कई दिनों तक यह अभ्यास जारी रखते हैं एक एक दिन एक हिरन उनके खेत में दौड रहा था और खेत को तोड़ कर भाग गया हालांकि एक राजा भी वहाँ था जो हिरन की पीछा कर रहा था राजा का ध्यान अंधे भाई पर गया और उनसे पूछा क्या तुमने यहाँ एक हिरन देखा है जवाब में अंधे भाई ने कहा मैं अंधा हूँ मैं कैसे हिरन देख सकता हूँ पर मैं तुम्हें इतना बता सकता हूँ कि मेरी खेट से जो जानवर भाग गया है, वह आपकी पीछा करने लायक नहीं है. आप अपना समय बरबाद कर रहे हैं. उस अंधे के शब्दों से चौका हुआ था. उसे आश्चर्य हुआ कि अंधा, ये कैसे कह सकता है कि जो हिरन मैं ढून रहा हूं, वह पीछा करने लायक नहीं है. तब राजा ने अंधे से कहा, क्या तुम मुझसे जूट नहीं बोल रहे, एक और तुम कहते हो कि तुम अंधा हो, और दूसरी और, तुम यह दावा करते हो कि वह जानवर जो यहां से भाग गया है, मेरे पीछे पढ़ने के लायक नहीं है. फिर अंधा भाई ने कहा, ओ राजा, वह प्राणी, जिसे तुम हिरन समझ रहे हो, वह वास्तव में हिरन नहीं है, वह एक मादा हिरन है, और मेरे ज्यान के अनुसार वह गर्भवती है. मैंने कभी सुना नहीं है कि कोई राजा, एक गर्भवती, मादा हिरन की शिकार करता है. इसलिए मैं तुम्हें यह कह रहा हूँ, कि वह तुम्हारे पीछे पढ़ने के लायक न, कि अंधा यह कैसे जान सकता है, कि वह गर्भवती, मादा हिरन है. उसने सोचा कि कैसे एक अंधा यह जान सकता है. मैं जिस हिरन की शिकार कर रहा हूँ, वह क्या गर्भवती है या नहीं, इस अद्भुत अंधे का इतना आत्म विश्वास के साथ कैसे कह सकता है, इसलिए मुझे इसे जाच करना होगा. इसलिए राजा ने सत्यता जानने का निश्चय किया, और अपने कमांडर से कहा, कमांडर मुझे चाहिए कि वह प्राणी जिन्दा रहे, क्योंकि मुझे जाच करना है कि यह वाकई एक गर्भवती मादा हिरन है. यह अंधा आदमी इतनी आत्म विश्वास के साथ कह रहा है, और मुझे यह सुनिश्चित करना है. जाओ और जाच कि क्या वह एक गर्भवती मादा हिरन है. राजा के आदेश पर कमांडरों ने हिरन को पा करने के लिए चला गया. कुछ समय बाद जब वह लोटे तो राजा से कहा. राजा यह अंधा आदमी पूरी तरह से सही कह रहा है. वह वाकई एक गर्भवती मादा हिरन है. इस सुनकर राजा हैरान हो गया. उसे समझ में नहीं आया कि यह अंधा आदमी कैसे जान सकता है कि वह गर्भवती मादा हिरन है. राजा के मन में कई सवाल उठे. आखिर का राजा ने इस पर पूरी तरह से समझोता करने का निश्चय किया और अंधे से कहा. सुनो, मुझे यह नहीं पता कि तुम सचमुच अंधे हो या नहीं. लेकिन मैं तुम से एक सवाल पूछने आया हूँ. क्या तुम मेरे सवाल का सही जवाब दोगे? जवाब में अंधे ने कहा. राजा, आप मुझ से जो भी पूछना चाहेंगे, मैं आपको सच्चाई से जवाब दूँगा. राजा ने कहा. देखो, एक और तुम कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरफ तुमने मुझे कहा कि मैं जिस जानवर की मैं पीछा कर रहा था, तुम कहते हो कि वह गर्भवती मादा हिरन है. और साथ में तुम्हें ये भी पता लगाता है कि तुम्हारे खेतों में जानवर कब आते हैं और कब जाते हैं. तुमने ये सब कैसे अनुमान लगाया. तब अंधा अदमी ने समझाया. सर, जब आप उस मादा हिरन की पीछा कर रहे थे, तो उसकी गती और दोड़ते हुए आवाज से ही मुझे पहले से ही समझा आ गया था कि ये हिरन है और मेरी खेत की बांध काफी छोटी थी. उसकी उंचाई ज्यादा नहीं थी. अगर ये सामान ने हिरन होती, तो वह आसानी से उस बांध को पार कर सकती थी. लेकिन वह हिरन ने उस बांध को तोड़ कर भाग लिया था. और यदि वह बांध पार करने की कोशिश करती, तो उसके संतान को खत्रा होता. इसलिए मुझे समझ में आ गया कि वह गर्भवती है. इस व्याक्या को सुनकर, राजा अंधे के विशेश ग्यान और कौशल को देखकर चौके हुए हैं. वह समझता है कि यह व्यक्ति अंधा होने के बावजूद, अनू की जानकारी और क्षमताओं से संपन्न है. राजा इसका लाब उठाने का निश्चय करता है और अंधे से एक और सवाल पूछता है. राजा कहते हैं, तुम बुध्यमान हो और तुम्हारी कई बातों की गहरी समझ लगती है. आज मैंने तुम्हें यहां बुलाया है, ताकि जान सकूँ कि मेरी पत्नी मेरे प्रतिविश्वासी है या नहीं, अंधा आत्मी जवाब देता है. ओ राजा, ऐसा सवाल कैसा है? आपका विवाह कई सालों से चल रहा है और अब आप ऐसी बातें जानना चाहते हैं. ऐसे सवाल आपके मन में क्यों उत्पन हो रहे हैं? हालांकि राजा कहता है, तुम्हें इस सवाल का जवाब दे देना होगा. अगर तुम मुझे उत्तर नह इस सवाल का जवाब चाहते हो, तो तुम्हें मेरी एक सेवा करनी होगी. राजा पूछता है, मुझे बताओ, मुझे क्या करना होगा? व्यक्ति जवाब देता है. उसके लिए, तुम्हें अपनी पत्नी को मेरे साथ एक कमरे में अकेले छोड़ देना होगा. ये सुनते ही पहले तो गुस्सा होता है, लेकिन कुछ समय सोचने के बाद, वह उस व्यक्ति की बात मानता है, और अपनी पत्नी को उसके साथ एक कमरे में भेजने का आदेश देता है. कमांडर कमांडर उस पर क्रियान वेन करता है, और अंधे आदमी और रानी को एक कमरे में अकेले छो ना है, यह सुनते ही रानी बहुत गुस्से से भरी हो जाती है, और अंधे को पीटने लगती है, कभी हाथों से तो कभी पैरों से और कभी पूरी ताकत से वह उसे बेहत बेरहमी से पीटती है, बाद में किसी तरह अंधा अपनी जान बचा लेता है, और राजा के पास जात उसने उससे गुसे में कहा, रानी, आज मैं तुमसे एक सवाल पूहूंगा, और तुम्हें सच्चाई से जवाब देना होगा, अगर तुमने जूठा बोला, तुम्हें तुम्हारा सरतुरं तलग कर दूँगा, उसने पूछा, मुझसे कहो, क्या तुम विश्वासी हो या न तुमने कैसे जान लिया कि मेरी पत्नी विश्वासी नहीं है, अंधा उत्तर देता है, ओ राजा, ये काफी सरल है, मैंने आपकी पत्नी से से कहा कि मैं उसे चूना चाहता हूं, और वह इतनी रोश में आ गई, कि मुझे मारने लगी, वफदार औरत कैसे किसी अन्यपुरु जब मैंने उससे कहा कि मैं उसे चूना चाहता हूं, वह मुझे इनकार कर सकती थी, लेकिन उसने मुझे मारना शुरू कर दिया, और उस प्रक्रिया में उसने मेरे पूरे शरीर को छुआ, अब तुम मुझसे बताओ इस प्रकार की औरत विश्वासी कैसे हो सकती है, राजा पिर पूछता है, मुझे बताओ, क्या, मैं सच मुझ मेरे पिता का बेटा हूं या किसी और का, इस पर अंधा आदमी उत्तर देता है, ओ राजा, इससे तुम्हारा क्या लेना देना है, चाहे आपके माता पिता कौन हो, आप इस राज्य के राजा हो तो इस सवाल को लेकिन राजा जिद करता है, नहीं नहीं मुझे इस सवाल का सटीक जवाब चाहिए, वरना ये सवाल मुझे हमेशा परेशान करेगा, इसलिए मैं सच्चाई जानना चाहता हूं, अगर तुम सही जवाब दोगे, तो मैं तुम्हें यहां से जाने दूँगा, अंधा आदम कि तुम मुझसे वादा करो, कि तुम मुझसे गुस्सा नहीं करोगे, राजा कहता है, हाँ मैं वादा करता हूं कि मैं गुस्सा नहीं करूँगा, फिर आदमी जवाब देता है, ओ राजा, मैं तुम्हें बताने की आवश्यक्ता नहीं है कि तुम सच मुझ अपने पिता के बच्चे हो, मैं तुमें अब बता दूँ कि तुम मेरे स्वामी राजा और परमिश्वर के पुत्र हो, मैं वादा करता हूँ कि मैं आप से गुस्सा नहीं होगा, फिर अंधा राजा से कहता है, तुम सच मुझ अपने पिता के बच्चे हो, लेकिन तुम एक कंजूस व्याप व्यापारी की छाया में भी हो, ये सुनते ही राजा बहुत खुश हो जाता है, और ततकाल अपनी मां के पास जा जाता है, उससे कहता है मां, कृप्या मुझे सच बताओ, क्या मैं सच मुझ अपने पिता का बच्चा हूँ, या किसी अन्यका, अगर तुम मुझे सच नहीं बताओगी तो मैं यहां ही अपनी जान दे दूँगा, मुझे सच बताओ, क्या है राजा की, मन कहती है पुत्र तुम सच मुझ अपने पिता का बच्चा है, लेकिन तुम एक कंजूस व्यापारी की छाया में भी हो, जब मैं नहा कर अपनी आवश्यक्ता अनुसार देख र देता है, ओ राजा, आप मुझसे कई सवाल पूछते हैं, और मैंने सभी के सही उत्तर दिये हैं, अगर आप कोई अन्य राजा होते, तो मैंने अब तक कई पुरसकार प्राप्त कर लिये होते, लेकिन आपने मुझे कुछ नहीं दिया, मैंने अब तक एक भी पैसा नहीं ल इसी से मैंने अनुमान लगाया कि आप बहुत कंजूस हैं, ये सुनकर राजा हंसते हुए कहता है, जो भी तुम मांगो, मैं जरूर दूँगा, लेकिन मुझे बताओ, तुम कैसे जान लेते हो, क्या सही है और क्या गलत, और तुम इतने सटीक और निशकलंक उत्तर कैसे द भाशा होती है, और इस भाशा को किसी के शरीर की क्रियाओं में देख कर समझा जा सकता है, व्यक्ति की आँखों, होटों काम करने के तरीके और उनकी गति विधियों को देख कर हम समझ सकते हैं, कि उसके मन में क्या चल रहा है, इस पर आधारित हम किसी की विचारों को जान सकते हैं. लेकिन मैं अंधा हूं. इसलिए मुझे क्रियाओं के माध्यम से जानना पड़ता है. अगर मुझे कुछ जानना होता है तो मैं अगले व्यक्ति को कार्य सॉपना पड़ता है. देखना होगा कि वह कैसे काम करता है और उसके अंधा आदमी कहता है बिल्कुल आप भी किसी के विचारों को समझ सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको पहले अपनी आत्मा पर काम करना पड़ेगा और वह काम है अपनी मानसिक्ता को शांत करना अपनी मानसिक्ता को वर्तमान में लाना इसके लिए आज मैं आपको तीन तरीक बताऊंगा और यह तीन तरीके बहुत ही सरल और आसान है लेकिन राजा इससे पहले आपको एक चीज करनी होगी अपनी मानसिक्ता को संकेंद्रन को संकेंद्रन दूसरों के विचारों को समझ सकते हैं क्योंकि वह व्यक्ति वर्तमान में सोच रहा है और हमें भी अपनी मानसि वर्तमान में लाना होगा. तब ही हम उनके विचारों को समझ सकते हैं. अगर हम पिछली घटनाओं के बारे में सोच रहे हैं, तो हमें ये कैसे पता चलेगा, कि दूसरा व्यक्ति वर्तमान में क्या सोच रहा है? क्योंकि हम पिछली घटनाओं में लिप्टे हुए हैं, तो किसी के विचारों को जानने के लिए, सबसे पहले हमें अपनी मानसिक्ता को संकेंद्रन. उसके बाद ये व्यक्ति राजा से कहता है, राजा, मैं जरूर तीन तरीकों को बताऊंगा, जिनसे आप किसी के विचारों को आसानी से समझ सकते हैं. इसके बाद अंधा राजा से कहता है, राजा, पहला तरीका है, आँखों पर ध्यान देना. किसी से बात करते समय, सबसे महत्वपूर्ण ये है, कि हम उसकी आँखों में देखें, क्योंकि आँखें बोलती नहीं, लेकिन वे बहुत कुछ कहती है. अगर हम उस व्यक्ति की आँखों में के संकेतों को समझना सीख जाते हैं, तो हम जान सकते हैं, कि उनके मन में क्या चल रहा है, वे क्या सोच रही हैं, और वे क्या करने वाले हैं. मेरी अपनी आँखें नहीं हैं, लेकिन मैंने यह कौशल प्रिय गौतम बुध से कई साल पहले सीखा था. वह मेरे शिक्षक और मार्गदर्शक थे. उस समय मेरी आँखें थीं, और मैं सिर्फ उनकी आँखों के माध्यम से लोगों के विचारों को समझ सकता था. इसी लिए अगर आप भी दूसरों के विचार जानना चाहते हैं, तो आपको उनकी आँखों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, जैसे कि उनकी निगाह विच कहां देख रहे हैं और किस दिशा में हैं। अगर जब आप उनसे बात कर रहे होते हैं, उनकी आँखें इधर उधर घूम रही हो, तो यह मतलब है कि वे बात चीट से बचने का तरीका ढून रहे हैं, और कोई शायद जूट बोल रहा हो, अगर व्यक्ति सीधे नजर से टकरा रहा है, तो यह मतलब है कि उसका डर है कि उनका जूट प्रकट हो सकता है और लोग सच्चाई को जान लेंगे, लेकिन अगर उनकी आँखें बिना हिले आपको देख रही हैं, तो वह शायद इमांदार हो सकते हैं और उन्हें आप से बात करना और अपने विचार साझहा करना है, इसके अलावा देखें कि उनकी भोह कैसे हिल रही है, अगर वह दूसरी ओर देखते हुए उनकी भोह नीचे जाती है, तो वह शायद कुछ सोच रहे हैं या किसी अन्य चीज के बारे में चिंतित है, अगर उनकी भोह उपर जाती है और उनकी आँखें बड़ी हो जाती हैं, तो वह आश्चर्य या जिग्यासू हो सकते हैं, जिन्हें आपके विचारों के बारे में यहां तक की देखें कि उनकी पूंजी इतनी बड़ी या छोटी है, पूंजी आँख का काला हिस्सा होती है, अगर पूंजी बड़ी होती है, तो यह मतलब है कि अगर पूंजी बड़ी होती है, या आपके कहे को पसंद नहीं कर रहे है वह असहज या गुस्से में है इसके अलावा देखें कि उनकी आँखों की सफेदी कितनी लाल है या कितनी सफेद है आँख का सफेद हिस्सा स्कलेरा कहलाता है अगर स्कलेरा लाल होती है तो ये मतलब है कि वह ठके हुए तंत्र या बीमार हो सकते हैं. वह आपसे बात करना नहीं चाहते होंगे. मैं एक समय याद करता हूँ. जब मैंने एक ठके हुए व्यक्ति से मिला था, जो यात्रा कर रहे थे. हम जब बात कर रहे थे तो उसकी आँखें बहुत घूमती रहती थी. मुझे कभी देखती नहीं. इससे दिखाई देता था कि उसको चिंता थी और वह जल्दी जाना चाहता था. मुझे लगा कि वह कुछ छुपा रहा. हो सकता है वह मेरे साथ बात करना नहीं चाहता था. इसलिए मैं मैंने उससे और सवाल पूछे. मैंने पता लगाया कि उसका एक गुप्त योजना था. इसी तरह अन्य भी चेहरे की भावनाओं की अन्य व्यक्तिगत व्यभार होते हैं, जो हमें आसानी से व्यक्ति के विचार समझने में मदद कर सकते हैं. कभी-कभी व्यक्ति अपने चेहरे के माध्यम से विभिन व्यभार दिखाता है. यद यह सब बातें उनके चेहरे की अभी व्यक्ति के माध्यम से निश्चित की जा सकती है. ओ राजा, चेहरा एक चित्र की तरह है, जो दिखाता है कि लोग अंदर कैसा महसूस कर रहे हैं. अगर वे कुछ नहीं कहते हैं, तो यदि आप लोगों को बेहतर समझना चाहते हैं, त आम तोर पर यह मतलब होता है कि वह खुश नहीं है, संतुष्ट नहीं है या कुछ हार गए हैं. आप उनकी आखों और उनके शरीर से भी समझ सकते हैं कि वह कैसा महसूस कर रहे हैं, वह निचले भावनाओं को महसूस कर रहे हैं. दूसरी ओर, जब कोई बड़ी और सच्च मुस्कान होती है, जो आखों और गालों को उठाती है, वह खुशी, मित्रता और दयालुता की संकेत है. इसमें आखों का बड़ा महत्व है, जब वे छोटी और चमकीली होती है, तो आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि मुस्कान सच्ची है. देखें किसी व्यक्ति की भ्रून की जगर, जहां तवचा गहरी होती है और धीली होती है. जब यह गहरी और तंग होती है, तो यह अकसर मतलब होता है कि वे उलजे हुए हैं, महसूस कर रहे हैं, कुछ कठिन या नई चीज को समझने की कोशिश कर रहे हैं. रुक का तरीका मुह हमें बहुत कुछ बता सकता ह एक मुह जो बंद और संकुचित हो, यह मतलब हो सकता है कि वह सहमत नहीं है, किसी चीज से संतुष्ट नहीं है, या बात चीत करना नहीं चाहते, लेकिन एक मुह जो खुला और आराम से हो, यह मतलब होता है कि वह खुले मन से बात चीत करने के लिए तैयार है. जब आप च या चुप रहे। उनके चहरे से हर बात साफ हो जाएगी। इसलिए कोई व्यक्ति जैसे भी अपने शब्दों से बोलता हो आप उनके चहरे से सब कुछ समझ सकते हैं। और उन्होंने बता दी इसके बाद उनको अच्छा लगा। और मैंने उनकी मदद की एक सची मुस्कान आँखों को भी खुश बनाती है। ये मतलब है कि वे खुश और दयालू हैं एक उदासी मुह की भाह नीचे जाती है। इसका मतलब है कि वे चिंतित या उल्जे हुए है भो हो उपर जाती है। जब वे हैरान या जिचासु विचार रहे होते हैं तो आप उनकी भावना को उनके चेहरे को देखकर समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हुए व्यक्ति राजा से तीसरी मेथड के बारे में बताते हैं। कहते हुए ओ राजा एक और भाशा भी है जो है वह है हाथों की इशारों और शरीर की भाशा की किसी के विचारों को समझने के लिए। हमें हाथों की इशारों और शरीर की भाशा को समझना चाहिए। जब कोई व्यक्ति बात चीत करता है तो आपने देखा होगा कि वह अपने हाथों को हर समय हिलाता रहता है। इशारे क करता है शब्दों के अलावा उनकी शरीर की भाषा भी बड़ी भूमी का निभाती है वह क्या सोच रहा है यह स्पष्ट करने में ओ राजा शरीर और हाथ बिना शब्दों के बहुत कुछ कह सकते हैं यह शब्दों की तरह बातचीत का एक गुप्त तरीका है जहां आप देख सकते हैं कि लोग क्या चाहते हैं और कैसा महसूस कर रहे हैं वे छोटी छोटी चीजों से जो वे करते हैं किसी को ध्यान से देखें जब वह आपसे बात करते समय अपने उंगलियां तेजी से टैप करता है जब उंगलियां किसी चीज पर तेजी से आवाज करती है तो यह मत यही इशारा करता था, मुझे पता चल गया था, कि वह घबराया हुआ था, तो मैंने उससे बेहतर कीमत पर खरीदने को कहा, और उसका हैराना हो गया, कभी कभी किसी को अपनी बाहू आपस में जोडते हुए देखना, यह मतलब हो सकता है कि वह आपसे या आपके कहने से नहीं है, वह अपने विचारों को आप से छुपा रहे हैं, इस तरह से अपनी बाहू जोडने का तरीका, उनके विचारों और भावनाओं को दूसरों से सुरक्षित रखने की तरह है, इस चिन्ह को देखकर आप जब उनसे बात करें, तो दयालू और सतर्क रह सकते हैं, त जिससे वह आपसे रूचा रखते हैं, और और जानना चाहते हैं, इस तरह से अपने शरीर को हिलाने का यह तरीका दिखाता है, कि वह आपकी बात, जो ऐसा करते थे, वह बहुत शान्त थे, लेकिन वह दिल्चस्पी से आगे जुकते रहते थे, जिससे यह प्रकट होता था कि उन्हें उस विशय के बारे में और जानना था, कभी-कभी लोग जब आपसे बात करते समय अपने चेहरे को छूने की आदत डालते हैं, तो आपको पता चल सकता है कि वह किस बारे में सोच रहे हैं, यह अक्सर मतलब रखता है कि वे चिंतित हैं या सोचते हैं, यह सब छ बातों को सराहना करनी पड़ती है, जो वे नहीं कहते हैं, यह छोटी पर महत्यपूर्ण संकेत, जैसे कि एक शांत पुस्तक, आपको उन भावनाओं और विचारों को दिखाते हैं, जो उनमें छुपे हुए हैं, और आपको उनसे बेहतर जोडने में मदद करते हैं, अगर इससे पहले आपको अपने मन को ध्यान मिलाना होगा और उसे वर्तमान मिलाना होगा, तभी आप इन सभी क्रियाओं पर ध्यान दे सकते हैं, उन्हें समझ सकते हैं और महसूस कर सकते हैं कि उनके मन में क्या चल रहा है, अन्यथा, अगर आप पूर्व घटनाओं या के योजनाओं में प्रवृत्त हैं, तो आप कभी भी व्यक्ति की शरीर भाषा पर ध्यान नहीं देंगे, और आप कभी नहीं समझ पाएंगे कि उनके मन में क्या हो रहा है, वह क्या सोच रहे हैं, आपने कई महान संतों और ज्ञानी व्यक्तियों को देखा होगा, जो आपको शांती से देखते हैं और आपको बता सकते हैं कि आपके मन में क्या चल रहा है, आपने उनसे क्या सीखा है, और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि वे आपको पढ़ सकते हैं, आपको समझ सकते हैं, क्योंकि उनका मन संकेतिक शांती पूर्ण है, इसलिए वह आसानी से आप इससे मुझे उत्साहित किया जाएगा कि मैं आपके लिए और भी रोचक और जानकारी पूर्ण कहानियां बनाऊं देखने के लिए धन्यवाद और आगे आने वाली वीडियो के लिए बने रहे बात चीत करने के लिए तैयार है जब आप चेहरे की इन संकेतों को देखने और समझने में महारत ही है तो आप ये जान सकते हैं